क्या हो जब एक लड़की अचानक से लड़का बन जाए? इसे अब आप अगर नामुमकिन समझ रहे हैं तो आपको बता दें ये मुमकिन है, वो भी साइंस की मदद से। और ऐसा हुआ भी है, कहीं और नहीं बल्कि बिहार के सारण जिले के छपरा में। जी हाँ, छपरा की रहने वाली गुड़िया अब रुद्राक्ष बन चुकी हैं। और खास बात तो ये है कि उनके पिता ने समाज के लोगों की सोचे बिना अपनी बेटी की खुशी की खातिर इसमें उनका पूरा सहयोग भी दिया है और परिवार वालों के साथ की वजह से वह अब अपने जेंडर को बदलते हुए मात्र आठ घंटे में छपरा की गुड़िया कैसे रुद्राक्ष बनी ये हम आपको बताएंगे। लेकिन उसके पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ।
यात्रीगण कृपया ध्यान दें, अब भारत में कहीं भी ट्रेन में बैठे बैठे आप अपने मन पसंदीदा रेस्टोरेंट से खाना ऑर्डर कर सकते हैं और अपनी यात्रा को जायकेदार बना सकते हैं। यात्रा में खाना ऑर्डर करने के लिए अभी डाउनलोड करें rail restro app play store या एप्पल स्टोर पर।
जी हाँ, पूरी खबर उस लड़की की है जो पैदा तो लड़की हुई थी लेकिन उसकी फीलिंग्स लड़कों वाली थी। कपड़े के पसंद से लेकर गुड्डे गुड़िया नहीं बल्कि उसे खेल में बचपन से ही गुल्ली डंडा और क्रिकेट पसंद था, जिसे लेकर घर हो या फिर समाज, हर जगह उसे ताने मिलते थे, जिसे लेकर वो परेशान भी थी लेकिन किसी से कुछ कह नहीं पाती थी। गुड़िया बिहार के सारण जिले के मढ़ौरा के बहुआरा पट्टी के ठाकुरबाड़ी गांव की रहने वाली है, जो कि आठ घंटे में लड़की से लड़का बन चुकी है। यानी कि अब हम आपको गुड़िया की नहीं बल्कि उस रुद्राक्ष की कहानी बताएंगे जिसने रुद्राक्ष बनने का सफर साइंस की वजह से तय कर पाया है, यानी कि मेडिकल साइंस की मदद से अपना जेंडर चेंज करवाया है। ऐसे में गुड़िया को बचपन से ही लड़के पसंद थे, उसे भी लड़कों की तरह कपड़ा पहनना, लड़कों की तरह रहना, खेलना, यहाँ तक कि लड़कों के साथ कहीं आना जाना बेहद पसंद था। लड़कियों से दोस्ती की बजाय गुड़िया लड़कों से दोस्ती करती थी। हर, हर, हर एक वो हरकत जो लड़का करता है वो किया करती थी, जिसे देख कई बार गुड़िया की माँ उन्हें डांटा भी करती थी। और यही वजह है कि लड़कों से लड़का बनने तक का सफर यूं आसान तो नहीं था, लेकिन फिर भी गुड़िया ने ये तय किया। पहले तो घर वालों को ब-, बताने से भी वो कतराती रही, लेकिन बाद में घर पे माता-पिता को बताया और वो लड़का बनना चाहती थी, जिसके बाद माता-पिता ने पहले तो साफ इनकार कर दिया, वो काफी गुस्सा भी हुए, लेकिन जैसे तैसे गुड़िया ने अपने परिवार वाले को समझाया। काफी मशक्कत के बाद घर वालों को मनाया और आखिरकार घर वाले बेटी की खुशी के आगे झुक जाते हैं और बेटी को बेटा बनाने के लिए अनुमति दे देते हैं। इतना ही नहीं बल्कि इस पूरे सर्जरी का खर्च गुड़िया के पिता ने अपने पूरे सेविंग से उठाया है। अगर बात गुड़िया के पढ़ाई की करें तो बता दें बचपन से ही लड़की के तौर पर गुड़िया ने पढ़ाई की है। ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई गुड़िया ने छपरा से की है, लेकिन अभी फिलहाल वो हरियाणा में बी फार्मा कर रही हैं। बता दें कुछ महीने पहले दिल्ली में गुड़िया ने जेंडर बदलवाने के लिए सर्जरी करवाई थी, जिसमें पूरे आठ घंटे का वक्त लगा था और अब हर महीने गुड़िया से रुद्राक्ष बनने के बाद उन्हें हार्मोन्स का इंजेक्शन लेना पड़ता है, जो कि करीब दो साल तक लगाया जाएगा, जिसके बाद गुड़िया पूरी तरह से पुरुष बन जाएंगी। लेकिन अब उनके परिवार वाले को उनकी शादी की चिंता भी सताने लगी है, क्योंकि शादी के बाद रुद्राक्ष को बच्चे पैदा करने में परेशानी हो सकती है।
अगर वो किसी लड़की से शादी करते हैं तो उन्हें डॉक्टर की मदद से बच्चे होंगे और अगर ट्रांस वुमेन से वो शादी करते हैं तो कभी बच्चे होंगे ही नहीं। ऐसे में फिलहाल गुड़िया यानी कि रुद्राक्ष इन सब बातों पर ध्यान नहीं दे रही हैं और अपने आने वाले जिंदगी को लेकर काफी आशावादी भी नजर आ रही हैं। ऐसे में गुड़िया ने ना ही सिर्फ अपने पसंद का जेंडर चुना है, बल्कि जिस दुनिया में लोग जेंडर चेंज करने की चाह रखते हैं, लेकिन समाज क्या कहेगा, लोग क्या सोचेंगे, ये सोच कर ही रह जाते हैं। इसी बीच गुड़िया ने और उनके परिवार वालों ने एक नया इतिहास कायम किया है। ऐसे में अब इस हिम्मत वाली गुड़िया को देख और भी कई लोग प्रेरित हो रहे हैं। तो इसी जानकारी के साथ हमें दीजिए इजाजत और देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।